उत्तर प्रदेश सरकार ने बांदा जेल में बंद माफिया मुखतार अंसारी की मौत की न्याइक जांच के आदेश दे दिये हैं। आपर मुख्य न्याइक मैजिस्ट्वेट गरिमा सिंग को जांच अधिकारी बनाया गया है। जांच की रिपोर्ट एक महीने में देने का आदेश दिया गया है। इससे पहले बांदा जेल में बंद दिल का दौरा पढ़ने की वज़े से मुखतार अंसारी की मौत हो गई थी। बाद में उन्हें मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था जहां डौक्टरों ने मृत गोशित कर दिया था। और उतर प्रदेश के माफिया डौन रहे मुखतार अंसारी की कादियक अरेस्ट से मौत पर बीजेपी के पूर विधायक कृष्णानंद राई की पतनी अलका राई ने कहा कि हम बहुत खोश हैं। बाबा की कृपा है ये भगवान का न्याय है विपक्ष कुछ भी कह सकता है कोई फर्क नहीं पड़ता। मुखतार की मौत के बाद बीजेपी के दिवंगत विधायक कृष्णानंद राई की पतनी और बेटे ने काशी विश्वनात मंदिर के दर्शन किये। तो समाजवादी पाटी ने भी मुखतार अंसारी की मौत पर कुछ सवाल खड़े किये हैं और कहा है कि सुप्रीम कोट के न्याय धीश की निगरानी में जाच होनी चाहिए। अखिले श्यादव ने कहा नियाईक प्रिक्रिया से लोगों का विश्वास नहीं उठना चाहिए। ये यूपी में कानून विवस्था का शून यकाल है। राज्य सरकारी अराजकता के सबसे बुरे दौर में है। आज की एक और बड़ी खबर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने माइक्रो सौफ्ट के सनस्थापक रहे बिल गेट्स के साथ अपने आवास पर कई मुद्दों पर बातचीत की। इस बातचीत में प्रोध्योगी की स्वास्थ्य जलवायू परिवर्तन समेत अनेक मुद् देते हुए कहा कि गावों तक डिजिटल सेवाएं पहुंचाना चाहते हैं। ABP News आपको रखे आगे